श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। पीपल्स मॉल के पीछे करोंद भोपाल मध्य प्रदेश में गुरुजी पंडित pradeepmishra जी के द्वारा वाची जा रही महामृत्युंजय शिवमहापुराण कथा 12 जून तीसरे दिन की कथा आज पूर्ण हो चुकी है। ये 5 दिवसीय शिव महापुराण कथा 10 जून से 14 जून तक दोपहर में 2 बजे से 5 बजे तक यूट्यूब चैनल और आस्था चैनल पर देखी जा सकती है। कल मतलब 13 जून 2023 दिन है मंगलवार का। और अपने व्यापार वृद्धि के लिए, सरकारी नौकरी प्राप्ति के लिए और शीघ्र विवाह के लिए आपको एक आसान उपाय करना है। इसकी भी जानकारी आपको इसी वीडियो के अंत में प्राप्त होने वाली है। उससे पहले आज की कथा में गुरुजी ने 11 उपाय पत्र उपयोगी जानकारियाँ दी हैं। सभी की जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे। किसी कारणवश यदि आपने आज की कथा नहीं सुनी है तो पूरी कथा का रसतत्व आपको इस छोटे से वीडियो से प्राप्त हो जाएगा। पिछले वीडियो में हमने आपसे एक प्रश्न किया था, पशुपतिनाथ व्रत का उद्यापन कौन से सोमवार को किया जाता है? तो सही उत्तर है सी, पांचवें सोमवार को। और आज की वीडियो का प्रश्न इस प्रकार है, सावन में शिवलिंग पर कितने लोटे जल चढ़ाए जाते हैं? ए एक, बी दो, सी तीन या डी चार। आप इस प्रश्न का उत्तर कमेंट के जरिए हमें भेज सकते हैं और हम इस प्रश्न का उत्तर कल के वीडियो में आपको बताएंगे। तो बढ़ते हैं आज की कथा की पहली जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, आज आपसे एक प्रश्न करना चाहता हूँ। आज तक व्यासपीठ से यह प्रश्न नहीं किया, हेलमेट और सीट बेल्ट लगाने से सरकार का कोई फ़ायदा होगा कि नहीं? नहीं ना, क्योंकि इसमें आपका ही फ़ायदा है, इससे आपकी जान बचती है। उसी तरह शंकर जी के मंदिर में एक लोटा जल चढ़ाने से सीहोर वाले pradeepmishra जी का कोई फ़ायदा है? इसमें सीहोर वाले महाराज जी का कोई फ़ायदा नहीं है, इसमें आपका ही फ़ायदा है। आपके जीवन की दुख की घड़ी में, आपके जीवन के अंतिम समय में महादेव आपके पास आके ज़रूर खड़े मिलेंगे। बढ़ते हैं आज की कथा की दूसरी जानकारी की ओर। राधा वर्मा जी भोपाल करोंद से पत्र लेकर आई। मैं फरवरी में सोनोग्राफी कराई थी तो डॉक्टर ने बताया गर्भ में जो बच्चा है उसकी किडनी नहीं है और डॉक्टर ने कहा आप इस बच्चे को ना रखें, यदि आप रखेंगे भी तो ये जीवन भर बीमार रहेगा। इसके बाद डॉक्टर ने 15 दिन का समय दिया और ऑपरेशन की बोल दिया। इसके बाद हम दूसरे और तीसरे हॉस्पिटल में गए और दोनों जगह किडनी नहीं है ऐसी रिपोर्ट आई। इसके बाद किसी ने सीहोर कुबेरेश्वर धाम जाने को कहा और कहा कि बहू को रुद्राक्ष का जल पिलाएंगे। हमने रुद्राक्ष लेकर आ गए और रुद्राक्ष का जल शिवलिंग पर चढ़ाकर, बेलपत्र चढ़ाकर और रुद्राक्ष का जल और बेलपत्र को बहू को खिला देते। और 22 दिन बाद फिर से हमने जांच कराई तो डॉक्टर भी आश्चर्यचकित थे कि दोनों किडनी बन चुकी हैं। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आए हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की तीसरी जानकारी की ओर। अगर आप 2 कदम चलकर भोलेनाथ के मंदिर तक जाकर जल चढ़ाते हैं तो ये बात भी याद रखना, तुम्हारे दुख की घड़ी में वो भी कैलाश छोड़कर तुम्हारे द्वार पे खड़ा मिलेगा। बढ़ते हैं आज की कथा की चौथी जानकारी की ओर। सुनीता जी पत्र लेकर आई। मेरा बेटा सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहा था पर कहीं भी चयन नहीं हो पा रहा था। तब मैंने पशुपतिनाथ व्रत करने को कहा और साथ में रोज एक लोटा जल चढ़ाने को भी कहा।
बेटे ने कहा, जल चढ़ाने से नौकरी लगती है क्या? तो मैंने कहा, सीहोर वाला महाराज कहता है कुछ तो सच्चाई होगी। इसके बाद मेरे बेटे ने पशुपतिनाथ व्रत भी किया और एक लोटा जल चढ़ाना शुरू किया और साथ में पढ़ाई पूरी लगन से की, पढ़ाई में कोई कमी नहीं छोड़ी और बाबा की कृपा से मेरे बेटे की रेलवे में स्टेशन मास्टर की नौकरी लग गई है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की पांचवी जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, पचास लाख की गाड़ी में यदि घूम रहे हो तो ये समझ लेना ये आपके पूर्व का पुण्य है। अच्छा घर मिला, अच्छा खाना खा रहे हो तो ये समझ लेना ये आपके पूर्व का पुण्य है, तो इस जन्म में जो मिल रहा है। पर अगर इस चकाचौंध से हम भगवान को भूल जाएं, दान करना छोड़ दें, तो याद रख लेना जो आप आज कर रहे हो उसका भी फल आपको ज़रूर मिलने वाला है। बढ़ते हैं आज की कथा की छठवीं जानकारी की ओर। मनीषा जी पत्र लेकर आई। मेरी बहन की शादी को पाँच साल हो गए थे, संतान का सुख नहीं था। जितने डॉक्टर को दिखाया सभी ने कहा आपको संतान का सुख नहीं होगा, आपको कुछ प्रॉब्लम है। सारे ट्रीटमेंट कराए, संतान सुख नहीं हुआ। टेस्ट ट्यूब बेबी भी करवाया, तब भी संतान सुख नहीं मिला। इसके बाद निराश होकर बैठे। फिर किसी परिचित ने हमें व्हाट्सएप पे शिव महापुराण की क्लिप भेज दी और हमने देखी शिव महापुराण कथा सुनना शुरू किया, पशुपतिनाथ व्रत करना शुरू किया और बाबा पर एक लोटा जल चढ़ाना शुरू किया और बाबा की ऐसी कृपा हुई कि गर्भ ठहर गया है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। अब बढ़ते हैं आज की कथा की सातवीं जानकारी की ओर। किरण साहू जी पत्र लेकर आई। मेरी शादी के 20 वर्ष हो चुके थे। डॉक्टर को दिखाया तो डॉक्टर ने कहा दोनों ट्यूब ब्लॉक हो गए। 10 साल बाद ऑपरेशन भी करवाया पर संतान नहीं हुई। इसके बाद 20 वर्ष भी हो गए, संतान नहीं हुई। इसके बाद मेरी पड़ोसन ने शिवलिंग पर जल चढ़ाने को कहा। मैंने कहा कि 20 वर्ष में जो नहीं हुआ वो शिवलिंग के जल से कैसे हो सकता है। पड़ोसन ने कहा सीहोर वाला महाराज इतना कहता है, एक बार करके तो देखो। तो हम रोज़ शिवलिंग पर जल चढ़ाना शुरू किया और शिवलिंग पर चढ़े जल का आचमन भी करने लगे। सात महीने लगातार जल चढ़ाया पर बाबा की कृपा से गर्भ ठहर गया और हमारे घर में बच्चे ने जन्म लिया है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की आठवीं जानकारी की ओर। 2009 में मेरी बहन का ब्याह हुआ था। से मेरी बहन का गर्भ नहीं ठहरा और बाबा के ऊपर एक लोटा जल और पशुपतिनाथ व्रत से मेरी बहन के यहाँ 2009 के बाद 2023 में संतान हुई है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। अब बढ़ते हैं आज की कथा की नौवीं जानकारी की ओर। 19 जून से 25 जून तक खगड़िया बिहार में कथा होने वाली है, जिसका एड्रेस इस प्रकार है: संसारपुर खेल मैदान, खगड़िया बिहार। और इस कथा का नाम रहेगा नंदीश्वर शिव महापुराण कथा। नंदी के पास चढ़ाया गया एक बेलपत्र, एक दूर्वा, कानों में कहा गया एक शब्द, नंदी के दोनों सींगों के बीच से शिवलिंग का दर्शन हमें क्या फल प्रदान करता है, ये सब जानकारी हमें खगड़िया बिहार की कथा में प्राप्त होने वाली है। उससे पहले 16 जून को गुरुजी के जन्मोत्सव के अवसर पर एक दिन की भजन संध्या कुबेरेश्वर धाम में रखी गई है, जिसमें आप प्रचलित गायक हंसराज रघुवंशी के भजनों का भी आनंद प्राप्त करेंगे। अब बढ़ते हैं आज की कथा की दसवीं जानकारी की ओर। माता पिता, गुरु, शिक्षक और परमात्मा की दृष्टि में रहोगे तो भटकोगे नहीं, तुम्हारा जीवन सफल होता चलेगा, तुम्हारा मार्ग प्रशस्त होते चले जाएगा। बढ़ते हैं अगली ग्यारहवीं जानकारी की ओर। गुरु जी ने महामृत्युंजय शिवमहापुराण कथा में जो उपाय बताया था वो एक बार आप ध्यान से सुन लीजिए। अगर शरीर में बहुत ज़्यादा व्याधियाँ हों, बीमारियाँ हों, दर्द हो, पीड़ा हो या कोई रोग आपको सता रहा हो तो आपको किसी भी दिन ये उपाय कर लेना है। आप कल के दिन मतलब तेरह जून मंगलवार के दिन भी ये उपाय कर सकते हैं। आपको एक कटोरी में थोड़ा सा दूध लेना है। आपको गाय का दूध मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। गाय का दूध लें और कच्चा दूध लेना चाहिए। हमेशा शिवलिंग पर कच्चा दूध ही चढ़ाना होता है। उबला हुआ दूध कभी भी शंकर भगवान के शिवलिंग पर भूल कर भी ना चढ़ाइए, कच्चा दूध ही शिवलिंग पर चढ़ाया जाता है। तो आपको वो दूध एक कटोरी में ले लेना है। साथ में आपको महामृत्युंजय मंत्र का स्मरण करते हुए आपको एक बार महामृत्युंजय मंत्र का स्मरण करना है और धीमे धीमे धार से वो दूध शिवलिंग पर अर्पित करते जाना है। और दूध अर्पित करने के बाद आपको एक कलश जल अर्पित करना है और उस जल को औषधि रूप में प्राप्त कर लीजिए और उस जल का तीन बार आपको आचमन कर लेना है। कितनी ही बड़ी व्याधियाँ क्यों ना हो, कितनी ही बड़ी बीमारी क्यों ना हो, वो आपसे दूर होना शुरू हो जाती है। ये उपाय आप कल के दिन मतलब तेरह जून मंगलवार के दिन भी कर सकते हैं। मृत्युंजय मंत्र का आपको एक बार स्मरण करना है। जब आप दूध चढ़ाएंगे तभी आपको महामृत्युंजय मंत्र का स्मरण करना है। इसके बाद जल चढ़ाते समय आप श्री शिवाय नमस्तुभ्यं मंत्र का भी स्मरण कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं अगली बारहवीं जानकारी की ओर। आपके व्यापार में वृद्धि देखने को नहीं मिल रही है या आप किसी नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं पर आपको नौकरी प्राप्ति नहीं हो रही है, या फिर बहुत लंबे समय से आप एक ही नौकरी कर रहे हो पर ना ही आपका वेतन बढ़ रहा है और ना ही पद प्रतिष्ठा हो रही है, तो भी आप ये उपाय कर सकते हैं। या फिर आप विवाह के लिए देरी हो रही है, उम्र बढ़ती चली जा रही है पर विवाह नहीं हो पा रहा है, तो आप उसके लिए भी उपाय कर सकते हैं। आप अपने परिवार को चलाने के लिए जो भी कार्य करते हो उसमें आपको उन्नति देखने को नहीं मिल रही है, उसमें आगे आपको सफलता देखने को नहीं मिल रही है, तो भी आप ये उपाय कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए आपको एक धतूरे की आवश्यकता होगी। कल तेरह जून दिन है मंगलवार का, इस दिन आप सुबह के समय ये उपाय ज़रूर कीजिएगा। ये उपाय सिर्फ आपको सुबह के समय ही करना है। आपको एक धतूरा लेना है और उसको फोड़ लेना है। धतूरे का अंदर का भाग आपको निकाल लेना है। धतूरे के अंदर का भाग को लेकर और एक लोटा जल लेकर आपको शिव मंदिर पहुंच जाना है, शिवालय जाना है। धतूरे का फल आपको शंकर भगवान की शिवलिंग पर चढ़ा देना है। इसके बाद आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए अपने मन की कामना करते हुए एक लोटा जल शंकर भगवान की शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है।
इसके बाद हाथ जोड़ के निवेदन कीजिए और जब पूरी आपका उपाय हो जाए, पूरी पूजा अर्चना हो जाए, उसके बाद जो धतूरे का फल आपने चढ़ाया है वो चढ़ाया हुआ फल आपको वापस उठा लेना है और उसे किसी पेड़ के नीचे आपको विसर्जन कर देना है या किसी नदी में आपको छोड़ देना है, क्योंकि धतूरे का फल जो होता है वो विषैला होता है। और ध्यान रखिए, जो आप एक कलश जल चढ़ाएंगे उस जल को आपको झेलना नहीं है अपने जल कलश में, क्योंकि वो जल विषैला होता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। इस उपाय को करने के बाद आप एक चीज़ और कर सकते हैं जो कि गुरुजी ने अभी हाल ही की कथा में बताया था। नंदी के चरण को पकड़कर शिवलिंग के दर्शन कीजिएगा। नंदी के चरण को पकड़ लीजिए और मौन होकर शिव जी को निहारिए, शिव जी के दर्शन कीजिए। शिव जी को निहारते निहारते अपने मन की उलझन है, समस्याएं हैं, सब शिव जी को कहिए, पर आपको मौन रहना है। अंदर ही अंदर सिर्फ शिव जी को देखना है और देखते देखते सारी चीज़ें आप अपने भाव से प्रकट कीजिए। बस आपको इतना ही करना है। उपायों से लेकर मन में कोई सवाल है, क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स के जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो थोड़ा भी उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर टाइप कीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।